हेलो दोस्तों, welcome to our channel sk11fantasy। तो आज हम बात करेंगे Dream11 smart investment strategy के बारे में। ये स्ट्रेटजी आपको अभी तक जितना लॉस किए हो उस सारे लॉस का रिकवर और अच्छा खासा प्रॉफिट गेन करने में मदद करेगा। तो अगर आप एक लो इन्वेस्टर हो या फिर मीडियम इन्वेस्टर हो तो आपके लिए आपके लिए ही इस वीडियो को बनाया गया है, ठीक है। तो आप इस वीडियो को एंड तक बिना स्किप किए देखते रहिए। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक निवेदन है, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो देर किस बात की, इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के रखिए। और इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन और टॉप कमेंट पे टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको मिल जाएगा। उस लिंक के उस लिंक को क्लिक करके आप टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाइए, या फिर टेलीग्राम पे आके सीधा आप sk11fantasy search करके भी ज्वाइन हो सकते हो। आपको टेलीग्राम पे जुड़ना बहुत ही ज़रूरी है ज़रूरी है फाइनल अपडेट के लिए, ठीक है, फाइनल तमाम सारे अपडेट्स के लिए। तो आप देख सकते हैं आज मैंने टोटल फाइव मैचेस रिकवर किए थे और फाइव मैचेस में मैंने क्लीन स्वीप किया और आपको फाइव मैचेस के जो क्लीन स्वीप वो स्क्रीनशॉट वो भी मैंने सेंड करके रखा, या फिर आप आके देख लेना, ठीक है, या फिर आप ज़रूर आके देख लीजिएगा। तो चलिए आप वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, अगर आपके पास एक अच्छा खासा गोल है ना, तो पहले आपको क्या करना होगा, आपको एक गोल सेट करना होगा कि आपने आप आप लोग अपने आप को एक साल दोगे। अगर आपने आपको एक साल दोगे तो आप खुद ही इतना बड़े इन्वेस्टर बन जाओगे ना कि क्या ही बोलूँ इसके बारे में। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि एक मैं एक गोल सेट करो कि हाँ मैं अपने आप को एक साल देने वाला हूँ। अगर आपके पास ढाई हज़ार भी है फिर भी आप एक ही एक ही ईयर के अंदर, मतलब वन ईयर के अंदर आप एक लाख कमा लोगे। तो चलिए इसी इसी चीज़ के बारे में बताने वाला हूँ, ठीक है। तो पहले आपको कुछ टिप्स देना चाहता हूँ कि आप तो खेलोगे, ठीक है, लेकिन खेलने से पहले आप ये चीज़ सीखना होगा कि आपको कौन सी मैच में खेलना चाहिए और कौन सी कॉन्टेस्ट खेलना चाहिए। तो देखो, हर मैच में मैं तो बोलूँगा कि हर मैच मत खेलो, कि जो बहुत सारे तमाम मैचेस Dream11 में मिल जाते हैं और सारे तमाम मैचेस मत खेलना, क्योंकि लाइक फुटबॉल, हॉकी, बास्केटबॉल, जहाँ पर आपको नॉलेज नहीं है वहाँ पर भी आप जाके इन्वेस्टमेंट कर देते हो। या ऐसी ऐसी गलती मत करना, कभी नहीं करना, ठीक है। और कॉन्टेस्ट आपको किस टाइप की खेलना चाहिए, इस स्ट्रेटजी के लिए मैं आपको सिर्फ और सिर्फ थ्री मेंबर कॉन्टेस्ट ही खेलने के लिए बोलूँगा। तो अगर <clears throat> आपने एक साल इस स्ट्रेटजी को फॉलो कर लो और सिर्फ और सिर्फ थ्री मेंबर कॉन्टेस्ट खेलते रहो, ठीक है, आपको प्रॉफिट ऑटोमेटिकली देखने को मिल जाएगा। एक साल आपने आपको टाइम दे दो, मैं गारंटी दे रहा हूँ आपके वॉलेट में एक लाख से भी ज़्यादा वॉलेट बैलेंस हो जाएगा। तो देखिए, मैच में अगर अभी मैं आपको समझाने वाला हूँ कि कैसे इस चीज़ को आप कर सकते हो। आपने कितना वॉलेट बैलेंस, आपने वॉलेट में कितना डाला, ढाई हज़ार, ठीक है।
मैच ऑन में क्या करोगे आप, सिर्फ फाइव कॉन्टेस्ट लगाओगे थर्टी फाइव वाला, जो Dream11 में मिलते हैं थर्टी फाइव वाला five member sorry three members five contest, आपको टोटल अमाउंट लगेगा वन सेवेंटी फाइव। और या फिर देखते यहाँ पर देख सकते हो वन सेवेंटी फाइव अगर हार जाओगे तो, या फिर अगर जीत जाओगे तो कितना four four hundred fifty rupees. Total profit कितना हो जाएगा टू हंड्रेड सेवेंटी फाइव rupees. तो मैं मैं मान लेता हूँ कि आपने पहला मैच हार गया, ठीक है, पहला मैच हार गया तो फिर आप क्या करोगे, दूसरे मैच में आके दूसरे मैच में देख सकते हो यहाँ पर मैंने थर्टी फाइव गुना सेवन करके रखा, मतलब आप दो कॉन्टेस्ट बढ़ा दोगे, ठीक है, डबल नहीं दो कॉन्टेस्ट बढ़ा दोगे। मतलब पहले मैच में कितना फाइव कॉन्टेस्ट लगाए थे, सेकेंड मैच में आके आप सेवन कॉन्टेस्ट लगाओगे, तो आपका इन्वेस्टमेंट टोटल कितना हो जाएगा, पहले मैच का और दूसरे मैच का जुड़ के आपको हो जाएगा फोर हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़। लेकिन आप अगर सेकेंड मैच में आप जीत जाते हो, आपको टोटल में जो टोटल जो अमाउंट मिलेगा वो है सिक्स हंड्रेड थर्टी रुपीज़, और फिर आपको टोटल प्रॉफिट कितना हो जाएगा टू हंड्रेड टेन रुपीज़। मैं मान लेता हूँ कि आप, आप पहला मैच या फिर दूसरा मैच दोनों ही हार गया, तो फिर तीसरा मैच में आपको क्या करना होगा, तीसरा मैच में आके आप पैंतीस वाला वही सेम कॉन्टेस्ट क्या करोगे, टेन कॉन्टेस्ट लगा दोगे, ठीक है, मतलब फिर भी तीन कॉन्टेस्ट बढ़ा दोगे, पहले दो कॉन्टेस्ट बढ़ाया फिर आप आके तीन कॉन्टेस्ट बढ़ा दोगे, तो टोटल आपका इन्वेस्टमेंट कितना हो गया seven hundred seventy rupees three matches में, ठीक है, टोटल। फिर अगर आप इस मैच में आके भी जीत जाते हो ना तो आपका कितना अमाउंट मिलेगा नाइन हंड्रेड, मतलब यहाँ पर आके भी आपको one thirty one thirty rupees profit मिल जाएगा। मैं मान लेता हूँ कि फिर भी चलो थ्री मतलब नंबर थ्री मैच भी आप हार गए, फिर फोर मैच में आके क्या करोगे आप सेवेंटीन कॉन्टेस्ट लगाओगे थर्टी फाइव वाला, ये वाला कॉन्टेस्ट अगर इस मैच में आकर आप जीत जाते हो तो फिर आपको यहाँ पर कितना आपको पंद्रह सौ तीस रुपये मिल जाएगा, ठीक है, फिर आपको one sixty five rupee profit हो जाएगा। तो देखिए मैं जितना जानता हूँ और अभी तक मैं जितना मेरे पास जितना नॉलेज है और जितना अभी तक मेरी एक्सपीरियंस है, चार मैच लगातार आप नहीं हारोगे थ्री मेंबर में, एक गारंटी के साथ मैं बोल सकता हूँ, ज़िंदगी में नहीं, ज़िंदगी में भी नहीं हारोगे, ठीक है। अगर आपको सच में ही टीम बनाना नहीं आता तो शायद हो सकता है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि आप किसी को भी टीम से खेल लो चार चार मैच लगातार नहीं हारोगे, और मेरे टीम से तो कभी नहीं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर मैं आपको बोलूँगा कि आपको किसका टीम से साथ किसका साथ जुड़ना चाहिए या फिर किसका टीम के साथ खेलना चाहिए, ये डिसाइड आपको ही करना होगा, ठीक है। आपको शायद पता होगा कि किसका टीम से खेलोगे तो किस मतलब किसका टीम के पास ज़्यादा ताकत होती है जिताने की, ठीक है। तो ये डिसाइड आप ही को करना होगा कि आपका लाइफ है, आपका डिसीजन, ठीक है। मैं तो यही बोलूँगा कि जिसका भी टीम से खेलो थोड़ा सोच समझ कर ही खेलो, ठीक है। तो देखिए फिर आप फोर मैच में भी अगर आपने लॉस किए हो, कर मैंने मान लेता हूँ कि आपने four matches number four matches पे भी लॉस हो गया, तो फिर आपने फाइव मैचेस मतलब नंबर फाइव मैचेस में क्या करोगे, थर्टी कॉन्टेस्ट लगा दोगे, ठीक है, थर्टी फाइव वाला थर्टी कॉन्टेस्ट, आपका टोटल इन्वेस्टमेंट हो जाएगा two hundred sorry two thousand four hundred fifteen rupees. फिर आपको या फिर आगे फिफ्थ मैचेस में आके पूरा जीत जाते हो तो फिर आपको कितना मिलेगा, आपको सत्ताईस सौ रुपया मिल जाएगा, ठीक है। मतलब प्रॉफिट फिर भी आपको दो मतलब two hundred eighty five rupees profit मिल जाएगा। तो मैं यही मान लेता हूँ कि आपने एक ही दिन में फाइव मैचेस खेला और आपको टोटल जो प्रॉफिट निकल के आया है वो है टू हंड्रेड एट्टी फाइव। ये आपको आएंगे ही आएंगे। ये ये है मतलब मिनिमम अमाउंट जो मैंने बताया आपको टू हंड्रेड एटी फाइव, क्योंकि अगर आपने, मैंने मान लिया कि आपने चार मैच लगातार हार भी गया, फिर भी आपने देखोगे कि चार मैचेस में पाँच या छः कॉन्टेस्ट आपने ज़रूर जीत जाओगे, ठीक है। वो कॉन्टेस्ट जो जीतोगे वो मैंने मान लेता हूँ कि वो आपका बोनस के रूप में आपके वॉलेट में ऐड होता रहेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कितना ले लेता हूँ, टू एटी फाइव रुपीज़ ले लेता हूँ कि मैं फाइव मैचेस खेल के टू हंड्रेड एटी फाइव रुपीज़ मैंने प्रॉफिट किया। तो देखो ये ये मैंने एक दिन का बात कर रहा हूँ, ठीक है। एक दिन में तो आप लोग शायद कि, क्या पता कितने मैच खेलते हो, मैं तो खुद कभी-कभी दस मैच भी खेल लेता हूँ दोस्तों, ठीक है। अगर अच्छा, अगर मुझे अच्छा मैच लागे तो, अगर अच्छा मैच नहीं, नहीं लगे तो मैं एक भी मैच नहीं खेलता हूँ। तो यहाँ पर देखो मैंने एट्टी फाइव रुपीज़ ले लिया। तो अब मैं एक मंथ के अंदर आपको कितना प्रॉफिट हो जाएगा, आपको एक ही मंथ के अंदर कितना eight thousand five hundred fifty rupees आपको प्रॉफिट हो जाएगा एक ही मंथ, मतलब एक ही मंथ के अंदर। आपने टोटल इन्वेस्ट, आपका टोटल बैलेंस कितना था, ढाई हज़ार। आपने कोई भी, कोई भी रिस्क नहीं लिया, ठीक है, कोई भी रिस्क नहीं लिया, फिर भी आपने एक महीने के अंदर, एक ही मंथ के अंदर eight thousand five hundred fifty rupees profit कर लिया। तो दोस्तों यही है स्ट्रेटजी की असली असली फॉर्मूला, ठीक है। अगर इस चीज़ को आपने अप्लाई कर लोगे ना, आप ज़िंदगी में भी कभी नहीं लॉस में जाओगे और आपको कोई टेंशन भी नहीं लेना होगा, ठीक है। आप आसान, आप धीरे से खेलो, धीरे से प्रॉफिट गेन करो और फिर धीरे धीरे आप अच्छे खासा प्रॉफिट जब गेन कर लोगे, खुद से ही आप बड़े इन्वेस्टर बन जाओगे, ठीक है। तो फिर देखो यहाँ फिर मैंने दो मंथ के अंदर कितना प्रॉफिट हो जाएगा, सेवनटीन थाउजेंड वन हंड्रेड। तो ऐसी तरीके से आप हर मतलब मैंने आपको ऐसा भी नहीं बोला कि एक मंथ के अंदर आपको इन्वेस्टमेंट डबल कर देना है या फिर इसको भी डबल कर देना है, उसका भी डबल कर देना है, ऐसा नहीं करना है। आपको ऐसे ही खेलना है एक साल, ठीक है। ऐसे ही एक साल जब खेलोगे आपको एक लाख तो मैंने मिनिमम बताया, एक लाख से भी ज़्यादा आपका वॉलेट बैलेंस हो जाएगा। ये मैंने खुद कर चुका हूँ दोस्तों, जब मैं कर चुका हूँ तो आप क्यों नहीं कर सकते हो। देखो मैं यहाँ पर इस चैनल में ऐसा कोई वीडियो मैं बनाऊँगा भी नहीं और बताऊँगा भी नहीं, जो चीज़ मैं नहीं कर पाया वो आपको करने के लिए बोलूँगा, ऐसा कभी नहीं होगा। अगर होता तो मैं दो साल तीन साल पहले ही आके वीडियो बना के डाल सकते थे, ठीक है। जो चीज़ मैंने हासिल की वही चीज़ आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर मैं भी कुछ ऐसी कुछ मतलब मैंने सीख पाया, मैंने ऐसी गलतियों से सीखा, फिर ऐसे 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 ही मैंने अपने आप को बदलाया, तो फिर आप क्यों नहीं बदल सकते हो अपने आप को, ज़रूर बदल सकते हो। बस एक साल अपने आप को दे दो, आपका लाइफ ऑटोमेटिकली बदल जाएगा।
और फिर देखो या फिर मैंने आफ्टर ट्वेल्व मंथ मतलब एक साल के अंदर मिनिमम मैंने बताया आपको, ये मिनिमम एक लाख रुपीज़ आपको वॉलेट बैलेंस हो जाएगा। इससे भी ज़्यादा मतलब एक लाख से भी ज़्यादा, तो चलो मैंने मान लेता हूँ या कि अप्रोक्स एक लाख रुपये अगर आपके वॉलेट बैलेंस में आ जाएगा तो आप ही बताओ क्या आप बड़े इन्वेस्टर नहीं बन पाओगे? आप खुद बन जाओगे, ठीक है। और फिर मंथली आप थर्टी टू फिफ्टी थाउजेंड कमाता रहोगे, ठीक है, हर मंथ कमाते रहोगे। तो दोस्तों इस वीडियो को आपने अगर लास्ट तक देख लिया ना तो इस स्ट्रेटजी को फॉलो करते रहो। और मैं ये भी एक ही एक और चीज़ मैं बताऊंगा आपको, वीडियो शायद थोड़ा लंबा हो चुका है तो दोस्तों मैं और कुछ चीज़ बताऊंगा, वो चीज़ आप सुन लीजिए ध्यान से, क्योंकि आपका लाइफ है। आपने, मैं मानता हूँ कि सबका लाइफ में जो टाइम होता है बहुत कीमती होता है, फिर भी दोस्तों लाइफ में अगर कुछ करना है ना तो आपको कुछ कुछ सोच समझ कर ही करना है। तो मैं और दो एक बात बताऊंगा कि ज़िंदगी में कभी भी पैसा देके टीम किसी से नहीं लेना, ठीक है, कभी नहीं लेना। ये सब चीज़ बेकार है दोस्तों, आप लॉस में और भी लॉस में चले जाओगे, ठीक है, इसीलिए कभी नहीं करना। और किसका टीम से खेलना चाहिए नहीं खेलना चाहिए वो आप अपने से डिसाइड करो। अगर आपको मेरा टीम या फिर मेरे एनालिसिस आपको अच्छा लगे तो आप खेल सकते हो। टेलीग्राम पे जुड़ जाओ, वहाँ पर देखो कि मेरा टीम कैसा है, कि मेरी विनिंग कैसी रही है, फिर आपको डिसाइड खुद ही आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं।